ओम तीन शब्द से मिलकर बनता है जो प्रिदेव ब्रह्मा विश्णु महेश का प्रतीक है पदमासन में बैठ कर इसका जाब करने से मन को शांती तदा एकागरता की प्राप्ती होती है ओम को जानने का अर्थ है इश्वर को जान लेना समस्त वेदि ओम के महत्त की प्याख्या करते हैं समस्त वेदिक मंत्रों का उचारत ओम द्वारा ही संपन होता है ओम को अपना कर ज्यान प्राप्त होता है जियोतिश्यों तथा विज्यानिकों का कहना है कि ओम तथा एकाक्षी मंत्र का पाथ करने से दान, नाग, जीव सबका उभ्योग होता है ओम के जाब से कई मिमारियां दूर होती है तथा शरीर के साथ चक्र कुंडलिनी जागरत होती है माना जाता है कि संपून ब्रह्मान से सदा ओम की ध्वरी निकलती है अध्यन्त पवित्र और शक्ति शाली है ये मंत्र श्रीकीताजी के आजवे अध्याय में ये उलेख मिलता है कि जो कोई ओम अक्षरूपी ब्रह्म उच्चारन करते हुई शरीर को त्यागता है वे पर्मगति प्राप्त करता है ओम मंत्र का जाप करते समें स्वर नलिका से जो ध्वनी निकलती है उससे थायराइट रंथी और श्वास नलिका के उपचार में लाब होता है ओम मंत्र में हृदे रोग निवारक लाबकारी ख्रमता होती है जिससे हमारा मस्तेश्क शांत रहता है इसका जाप उक्तरक आता है और हिदे को सामान्य रगता है